नमस्कार विद्ध्यार्ति मित्रो तोरण ग्यार साइस रसाइन विग्णान पाट एक मा अपने लास्ट लेक्चर मा मोलारिटी एकमुपर आधारित दाखलावने अपने गनत्री करेले सांद्रता दर्शेवा माटे ना जे आपने जुद्धा जुद्धा एकमुप शमझा शिया एमा थी नॉर्मालिटी अथवा सवप्रमानता एकमुपर आधारित केटलाग दाखलावने अथा अने मोला रिटी यहकम उपर आधारित पौन अपने लास्ट लेक्ष्र मा कितला दाखलाओ गने लाधा सांद्रता दिर्श्यावा माटेनों त्रीजोजे एक एकम से यह से मोला लिटी अने मोला लिटी एकम उपर आधारित दाखलावो छे यहनी आपने गनत्री करशुँ त्यार बाद हजू आना पशी बे एकम एक परसंटेज वेइट बाईट वेइट वजन वजनती टकावारी अने मोल अंच आ एकम उपर पाण आपने आजारित दाखलावो छे यहनी गनत्री करशु तो अच्यार तमे मोला लिटी एकम उपर आजारित दाखलावो छे यहमा प्रतम एक दाखलानी रकम में बोड उपर लखेली छे कि बेक किलोग्राम द्रावक माँ 0.8 ग्राम एने व को थे बनता द्रावन नी मोला लिटी शोदो तो तमे मित्रों याद करों कि आपने मोला लिटी एकम माटेनू सुत्र आपने समझ्याता कि मोला लिटी स्माल एम बराबर तो मोलालेटी स्मॉल M बराबर W2 गुणा कर्मा हजार छेदमा M2 अने गुणा कर्मा W1 ग्राम बराबर जो W2 येटले द्राविया पदार्थनु वजन M2 येटले द्राविया पदार्थनु अनुबार अने W1 एटला द्रावक नुँ वजन ग्राम मा तो आज सुत्रमा तमें जूओ के ज्या W2 बराबर द्राविय नुँ वजन अने द्राविय पदार्त नुँ वजन आपने आपेलो छे 0.8 ग्राम एटला द्रावक नुँ वजन थाईशे ग्राम मा अने द्रावक नुँ वजन तमें जूओ 2 किलो ग्राम आपेलो छे अने जू आपने ग्राम मा फेरविये तो 2000 ग्राम द्रावक नुँ वजन कई शकाई M2 एटले के द्राविय एने ओज जेशे सोडियम हाइड्रोक्साइड नो अनुबार अने सोडियम हाइड्रोक्साइड नो अनुबार पर्मानिय बार नोग सरवालो करिंत में घणशो एले 40 ग्राम प्रती मोल ये सोडियम हाइट ओक्साइड नुँ आणिविय दल छे आब दे किमतो अपने आमा मुकी देए तो 0.8 ग्राम छे गुणा करमा 1000 छेद मा आणिविय दल थाईशे 40 ग्राम प्रती मोल अन्य गुणा करमा द्रावक नुवजन 2000 ग्राम आब दे किमतो आपने आमा मुकी अन्य जो तमे साधुरूप आपशे तो आनो जवब आवशे 0.01 मोला लीटी तो आद प्रस्णों के दाखला मा जे आपने द्रावन नी मोला लीटी पूछी चे ये 0.01 मोला लीटी जवाब चे ए आपने मल चे तमे मित्रों जाद करो के मोला लीटी एकमनी व्याक्ष्यापन आपने जानिया चे एक किलोग्राम पाणी मा अत्वातो द्रावक मा रहेला द्राविया पदार्थ नी मोल संख्या ने द्रावन नी मोलालेटी तरीके वोलखवा माले तो अत्यरत मेजु आ द्रावन नी मोलालेटी 0.01 मोलालेटी मलेशे एनो मतलब शुवत्यों कि एक किलोग्राम जो पाणी होई तो एमा 0.01 मोल द्राविय पदार्थ रहेलो शे यह उकई शपाई एटले मोलालेटी एकमनी जे अपड़े व्याक्या समझाता ये तमनी यादेशे कि एक किलोग्राम पाणी मा अत्वा एक किलोग्राम द्रावक मा रहेला द्राविय पदार्थ नी मोल संख्या ने द्रावन नी मोलालेटी तरीके ओलखवा मालेशे तो आज दाखलानो जवाब 0.01 मोलालेटी था चे बिजो दाकलो जे छे यह नी पन रकम मु अहिया गर बोड़ों पर लको च 25 ग्राम खांड चे 125 ग्राम पानी मा 125 ग्राम पानी मा उगाल वाथी बनता द्रावण नी मोलालिटी शोदो वाचो बराबर 25 ग्राम खांड ने 125 ग्राम पाणी मा उगाल वाथी बनता द्रावण नी मोलालिटी शोदो तो अईया अगल पन मोलालिटी M बराबर W2 गुना करमा 1000 छेदमा M2 गुना करमा W1 अईया तमें जुओ कि जो आपने वे सिधी खबर पड़ी जाए तो वारंबर साइन में लखवानी जरूर नती अच्चेर लखेलू छेल तम जोई जो कि W2 अटले द्राविय पदार्त नू वजन थाशे और द्राविय पदार्त रिके खान अशे तो खान नू वजन आपने आ अपेलू से 125 ग्राम तो इग्राम मां से एतले एना एकम मां कोई फेरपार करवानी जरूर नती तमने ख्याल चे कि द्राविय पदार्त नू जे अपने आपने अगाल लईया से W1 इग्राम एकम्मां से और तो ज अंशमां हजार वड़े आपने गुना कर्मां लईया तो अ खांड एटले ने विग्णन मा सुक्रोज तरीके अपन उलक्वाम आवे अने तमे सुक्रोज नू अनुसुत्र जानता है छो के C12H22O11 सुक्रोज अथवा खांड नू अनुसुत्र थाई C12H22O11 जो तमे आमा बदा जा पर्मानुना पर्मानिया दोल मुकी अने गुनाकार करीन सर्वालो करो तो कार्बन बार से अने कार्बन नो पर्मानु भार पर्मान पर्मार थाई ऐड्रोज न बावीस से अने नो पर्मानु भार एक ग्राम प्रती मोल ताई आवियापदार्त नुँ वजन से 25 ग्राम, गुना करमा 1000, अनुबार से 342, अने द्रावक नुँ वजन से 125 ग्राम, अने आनो तमे जो गुना कर भगा कर कर छो, यहले आज जवाब आपने मल से 0.58 मोला लिटी, तो मित्रों अहिया गल्त में जुओ, कि आजे बिजो दाखलों ईनो जवाब, 0.55 मोला लिटी, यह आपने जवाब से, यह मले हसे, सामय रिते द्रावियापदार्त नुँ वजन, आणे द्रावक नु वजन जो आपने आपगेलों होència, छेते द्रावियापदार्त ना अनु शुत्र ने जो आपने जानता होई, तो यह ना उपर तेनो अनु भार गणी छकाई अने आ त्राण बाब जो आपने जानता होई है तो सुत्रमा किमत मुकवाथी कोई पन द्रावण नी मोलालती छे ए आपने गणी छक्किए त्रिजो यक दाखलो जे छे एनी रकम कुँँ याग लकू जुँ अने दाखलो छे ए आवा प्रकार नो छे के 200 ग्राम बे मोलल नो एलेके सोडियम आईड्रोकसाइड नु द्रावण बनावा माटे केटला ग्राम नो जरूर पड़े बनावा माटे केटला ग्राम नो जरूर पड़े आवा प्रश्णा से के 200 ग्राम अन्येक शब्द रहिग्यों से के 200 ग्राम पाणी मा 200 ग्राम पाणी मा बे मोलल नो नो द्रावण बनावा माटे केटला ग्राम नो जरूर पड़े तो अईया तमे जूओ मित्रो के सोडियम हाईड्रोकसाइड नु वजन आपनने पुछू से एन और थेवो छो के द्राविय पदार्द नु वजन शने ये आपने घणुवानू से तो आज सुत्तरमात में जूओ के जया मोलालेटी के एटली से बे माचो रपकम मा बे मोलल नो ये तनु द्रावण बनावानू से मतलब येवो द्रावण बनावानू से जनी मोलालेटी बे अथा छे द्राविय पदार्द नु वजन डबल्यू टू आपने मिलावानू से द्रावक नु वजन 200 ग्राम पाणी ये आपने आपेलो से अने एम टू येटले द्राविय पदार्द नू अनुबानू अने द्राविय पदार्द रिके सोडियम हाइड्रोकसाइड से तो 40 ग्राम प बराबर बे गुना कार्मा 40, गुना कार्मा 200 और भाग्या 1000 तो अनो जवाप्त में गणतरी करो कि W2 बराबर आपने जवाब मलशे 16 ग्राम तो 16 ग्राम तमें जो सोडिया मैट्योकसाइड 200 ग्राम पाणी मां जो तमें उमेर छो तो बंताद्रावन नी सांद्रता बे यह उकाई शक्किये त्यार पसी एक दाखलो से अने एनी रकाम हो यहाग बोर उपर लखूँछू के एक पोईंट चोपन मोलल दाखलो आबा प्रकार नो अशे के एक पोईंट चोपन मोलल जो मोलल नो अर्थ शूँथाए यह आपने जानिया से एवु द्रावन के जहनी म आपन मोलल द्रावन बन्नावा माठे केटला ग्राम इत्थे नोल पाँच किलो ग्राम पाणी मा ओगाळवो पड़े आवो प्रेश्णा से जो वाँचो रकाम बराबर एक पोईंट चोपन मोलल द्रावन बन्नावा माठे केटला ग्राम इत्थे नोल पाँच किलो ग्राम पाणी मा ओगाल ओपड़े अगे अनुर्श्यूँच्यों के पाणी से द्रावक से अन्न इत्थे नोल से द्राविय पड़ार से तम्य जे द्रावन बन्नावो शो एन्नी मोला लिटी आप नापेली जे के स्मोल एम बराबर एक पॉइंट चोपन आप नापेलो जे केटला ग्राम इत्थे नोल ओगाल ओपड़े नो मतलग द्राविय पड़ार नूँ वजन पूछो उचे W1 एतले द्रावक नूँ वजन तो द्रावक पानी नूँ वजन तम्य वाच्छो रकममा के 5 किलो ग्राम पानी कीदू छे आने 5 किलो ग्राम पानी पानी थाशे बरोबर किलो ग्राम ने तम्हें ग्राम मा फेराऊँ छो एटले 5000 ग्राम पाणी छे यह थाशे M2 एटले इते नोल नू आन्विय दल अन्ने तम्हें मित्रो याद करो के इते नोल नू अनू शुत्र तम्हें जानो जो तोरण दस्मा तम्हें भणी ग्या के C2H5O8 नू आन्विय दल एटले जो तम्हें आन्विय दल मिलव उए तो कार्बन नो पर्मानू भार भार आईड़न कुल छो अशे तो 6 गुणा कर्मा एप अन्ने ओक्षियन एप कसे एटले 16 तो 24 प्लस 6 प्लस 16 एटले 30 न छेतालिस ग्राम प्रति मोल ये इते नोल नू आन्विय दल थाई आप दिखिम तो आपने एमां मूख्षियो एटले द्राविय पदार्त न वजन मल छे के मोला लिटी से 1.25 बराबर डबल्यू टू गुणा कर्मा एजार छेदमा चेतालिस ग्राम प्रति मोल अन्ने द्रावक नू वजन 5000 ग्राम तो डबल्यू टू बराबर शेँ उताई 1.25 गुणा कर्मा चेतालिस गुणा कर्मा 5000 अन्ने चेदमा एक अजार तो अहीं आकल डबल्यू टू ने आप्र सूत्रनों कर्ता बनाविया शें अन्ने आ किमत्त में जो आमां मुकी दियो अतो आनो गुणा कर भागा कर कर शें त 300.2.325.2 ग्राम एटलू दिराविया पदार्त नू वजन छे W2 यह आप्रन आ मालाऊ चें तो मित्रो आवा प्रकार है कि जो W2, W1 अन्य अनुभार आपड़े जानता होई है तो मोलालेटी मले, मोलालेटी जानता होई है, द्रावक नुवजन जानता होई है, अनुभार जानता होई है, तो द्रावन मा ओगालेला द्रावियपदार्त नुवजन पन आपड़े गणी आप तमने मलेई छक्ये, अत्वा तो यहने आपने गणतरी करी छक्ये, आवाज प्रकार नो एक दाखलो आपने पुछवाम आएवोशे, आने नी रकमु अहीं आपने बोड़ू पर लखुँछू, के 0.5 मोलर, 0.5 मोलर, H2SO4 ना द्रावन नी घंता, 1.9 नू ग्राम प्रती मिली छे, तो ग्राम प्रती मिली छे, तो द्रावन नी मोला लेटी गणू, घंता, यहां गल्त में विच्छारो और दाखलानी रकम खास्त में वाच्छो कि तमने H2SO4 एलेके चल्फूरिक S1 द्रावण जायपू जे यह द्रावण नी मोला रिटी आपेली समझोई जगो 0.5 अने आज द्रावण नी तमारे मोला लिटी गणवानी जे आज द्रावण नी मोला लिटी गणवी होई तो तमें याद करो द्रावण पदार ना वजन नी तमने खबर ओवी जोईए द्रावण ना वजन नी खबर ओवी जोईए अने द्रावण नी खबर ओवी जोईए अने द्रावण नी खबर ओवी जोईए अने द्रावण नी खबर ओवी जोईए अई जो तमें जाणीलो, तो तमें आ द्रावणनी मोलालीटी से गणी छपो, तो सव प्रतम तमें जूओ, कί आद्रावणनी जे मोलाहिती, हापने आपे लिए जे, के मोलाहिती केपिटल M बराबर शूँ था से, तो मोलारेटी केपिटल M बराबर W2 गुणा कर्मा 1000 छेदमा M2 गुणा कर्मा V मिले तम्हें यादगरों मित्रों कि मोलारेटी नो अर्थ शूँ थाए मोल प्रती लिटर 0.5 मोलारेटी द्रावण आप पूचे नो मतलब 0.5 मोल प्रती लिटर द्रावण मा येटले आ सुत्रन यंदर जो तम्हें किमतों मुक्षों के ज्याँ W2 बराबर शुँछे तो W2 बराबर द्रावण नो वजन जे आ सुत्रमा M2 येटले द्रावण H2SO4 नो आणविया दल के द्राविया H2SO4 नो आणविया दल अने H2SO4 नो आणविया दल तमे गनतरी कर शो एले अठाणू ग्राम प्रती मोल आपने मल शे वी येटले द्रावण नू कद अने द्रावण नू कद आपले एक लिटर लईई शक्किये मोल आरिटी आइपी से एले अने एक लिटर एटले एक अजार मिली थाशे तो आग किमत अमे जोमा मुखी दियो तो 0.5 बराबर द्राविया पदार्थ नू वजन डबल्यू टू उना करमा अजार अठाणू अनू अनू भार से आपने जो द्राविया पदार्थ ना वजन नी जरूर पड़ी आपड़े आपड़े आइए आगल मोलारिटी आक मुख पर्ति आपड़े घणी शक्किये तमे आमने में गणत्री करी शको के जो अठाणू ग्राम एच टो एशो फोर एक लिटर द्रावण मा ओई ने तो ए एवा द्रावन नी ओपड़े एक मोलारिटी शे तेमा जो थुम्घड़े आपड़े इए सांध्रता जिरो पमैद्वाड़े आपड़े भीस अनुं मतलव स्यों थियो कि 1 लिटर द्रावमनमा मा अर्णू मूल शे एपुद्वे अटले 80 ग्राम नू अर्दू, मैं ऑगन तम्हें जूओ कि आपने द्रावन नी घंता बराबर शूँ केवाई कि द्रावन नी घंता बराबर द्रावन नू वजन भाग्या द्रावन नू काद जो खास समझेऊ आपने घंबधिवकतें बोलता होई है कि गंता बराबर वजन भाग्या कद पन कोणु द्रावन नी घंता बराबर शूँतें द्रावन नू वजन भाग्या द्रावन नू कद तो द्रावननी घंता आपन आपेली चे 1.9 ग्राम प्रती मिली आएनी घंता आपेली चे बराबर द्रावन नू वजन ये आपने मिलवानू छे अने छेदमा द्रावननू कद 1000 मिली थाचे 1000 मिली अन तेथी तमें विच्छारो कि द्रावन नुँ वजन बराबर शुँँ कई शकाई तो कि द्रावन नुँ वजन बराबर 1.90 ग्राम इन्टु मिली इन्वर्स अने गुणाकर्मा 1000 मिली अनो तमें जो गुणाकर करशो तो आपनने द्रावन नुँ वजन मलशे के तेथी द्रावन नुँ वजन हैने आपने डबल्यू कई ये बराबर शुँँ थाई 11ANO ग्राम आपनने नो तमें गुणाकर करो 1.9210 ग्राम मिली इन्वर्स अने मिली ये बराबर शुणाकर 17 ग्राम जुओ, तम्ये द्रावन नुँ वजन जानों छो, तम्ये द्राविय पदार्त नुँ वजन जानों छो, तो तम्ये द्रावक नुँ वजन मल छे, एब उसी दिवाद छे, एले हवे द्रावन नुँ वजन, द्रावन नुँ वजन, डबल्यू बराबर सुँ थाए, तो के द् जहने आपने डबल्यू वन कईए प्लस द्राविय नू वजन जहने आपने डबल्यू तू कईए तो द्रावन नू वजन आपने जानिया शिया ओगणी सो नेवू ग्राम बराबर द्रावक नू वजन आपने मेलवानू से डबल्यू वन अन्न द्राविय नू वजन आपने माइनोस ओग पच्चास औने माटे 190 मति तमे जो ओग पच्चास बाध कर शो तो आज जवब आपने मल शे ओगणी सो 51 गृम 1141 ग्राम तो हवे आपने मोलालिटी मल शे तो मोलालिटी M बराबर W2 गुणा करम हजार चेदमा M2 गुणा करमा W1 क्यमकि हवे आपने द्राविय और द्रावक बन्ने ना वजन जाने लिदो तो द्राविय पदर्दनु वजन तमे जुओ 1150 ग्राम शे गुणा करम हजार अनुबार थाई शे अठानु ग्राम प्रति मोल अने द्राविय और वजन 1141 अनो तमे जो गुणा कर बागा कर कर शो तो आज जबब अपने मोल शे जिरो पॉइंट बसो अठावन मोलालिटी 0.258 मोलालिटी तो तमें जुओ मित्रो के 0.5 मोल रह एच्टू एच्टू एच्चो पॉर्णा द्रावन नी मोलालिटी गेट लिए थाई तो के 0.258 एद्रावन नी मोलालिटी थाशे खास एज्यान राखवानू कि जो तमने मोलालिटी आपेली होई तो एना उपरती तमें मोलालिटी गणी शको पन एना माटे तमने द्रावन नी घंताशने आपेली ओवी जोईए आने उल्टू विच्चारों कि घंढी बदी वकत जो तमने मोलालिटी आपेली होई तो एना उपरती तमे मोलालिटी पन गणी शको पन जो तमारे मोलालिटी उपरती मोला रिटी गणूँ ओए तो यादकरो द्रावन ना कद नी जरुरू पड़े औने आ द्रावन नों पन घंता उपरती गणी छकाई आवा उलड़ चुलड़ कोई पन दाखला हो जो पूछवा माईवा होई तो एना जवाब आ रिते मेलवी छकाई और आवा घणा बद्धा MCQ प्रश्णो तमे तमारा बुक नी अंदर पन तमे जो शो आवा घणाए प्रश्णों होई शके जहमा मोला रिटी उपरती मोला लिटी गणावानु होई अत्वा मोला लिटी उपरती मोला रिटी पन गणी शकाई पन आव बन्ने केस मा तमने द्रावन नी घंता अची यह आपेली ओवी जोईये औने यहना उपरती आपड़ या गणी शक्ये मानिलो के जो तमारे मोला रिटी उपरती मोला लिटी गणावानु होई तो द्रावन ना वजन नी जरूर उपरे जह तमे घंता उपरती गणी शको जो तमारे मोला लिटी उपरती मोला लिटी गणवी होई तो द्रावन ना कद नी जरूर पड़ीछे तेरे वजन तमे जानता हो घंता जानता हो तो द्रावन नू कद पन मलचे एले आविदीते कोई पन दाखलावो छे ए तमे गणी चक्षो सेम दाखलो आना जेवो जो एक मुँ तमने वम्रक मा अपूशू अने ए प्रश्णा आवोश से के 5 मोलर 5 मोलर एच्टु एच्वो पन्ना द्रावन नी घंता 1.9 नू ग्राम प्रती मिली छे तो द्रावन नी मोला लिटी गणवी रकम तमे बूख मा लखी ले जो किया हवे में तमने द्रावन नी मोला रिटी एटली आई पी छे तो के 5 5 मोला रिटी अत्वा तो 5 मोलर एच्टु एच्वो पन्ना द्रावन नी घंता 1.9 नू ग्राम प्रती मिली छे तो आ द्रावन नी मोला लिटी गणवी तो सेम तमारे आनी जेम जे आ दाखलो गनवानु छे जहां आपडे मोलारिटी 0.5 लिदी ती एना बदले तमारे 5 मोलार द्रावण छे लेवानु छे आने तम्हें जो गनतरी कर शो तो तमने आ द्रावण नी मोला लिटी पन मला छे आने एनो जवाग तमने मला छे 3.33 अनो आ में दाखलो तमने जे गणे हुँ एनी जे मज प्रमारे आ दाखलो ओम्रक मा गणुवानों छे अन्ने एनो जवाब में तमने किदू ते प्रमाने 3.3 मोला लिटी एनो जवाब से ये तमने मले छे त्यार पसी एक दाखलो ओछे अन्ने एनी रकम उवाब या गल लखूछु के आ दाखला नियंदर पन आपने मोला लिटी अन्ने मोला लिटी गणुवानों छे एक जलिय द्रावण ना 100 ग्राम मा 10 ग्राम नसे येल छे द्रावण नी कंता 1.01 तेर ग्राम प्रती मिली छे तो आध्रावण नी घंता 1.01 ग्राम प्रती मिली छे द्रावण मा नसे येल नी मोला लिटी अन्ने मोला लिटी गणुवानों तो आध्रावण ना 100 ग्राम मा 10 ग्राम नसे येल ग्राम प्रती मिली छे तो द्रावण मा नसे येल नी मोला लिटी अन्ने मोला लिटी गणुवानों तो तमने ख्या लावव वजए कि जो आपटे द्रावण न वज़न द्रावक न वज़न जानता आइश्यों ने तो मोला लिटी तो गणाईज शे आईए तमें जूओ कि सो ग्राम द्रावण मा 10 ग्राम द्रावण न्ने मतलफ जोँँवानों के 9 ग्राम द्रावकन वजन चीओ तो ए माहिती परती आपड़े सिद्धू पेला मोला लेटी तो गणी सक्षो तो पेला आपड़े येज गणी लईए तो तम्हें जुओ के अहीं आगल तम्हें आज दाखलानी अंदर जो मोला लेटी जो आपड़े गणी वोई तो अहीं 100 ग्राम द्रावन मा 10 ग्राम नसल छे एटले के द्रावक पाणी नूँ वजन बराबर द्रावक पाणी नूँ वजन बराबर 100 माइनस 10 बराबर 9 ग्राम तो मोला लेटी M बराबर W2 गुणा कर्मा 1000 चेदमा M2 गुणा कर्मा W1 जा W2 बराबर विचारो द्राविय अपड़ार नूँ वजन केटलो उसे 10 ग्राम W1 एटले द्रावक पाणी वजन केटलो उसे 10 ग्राम बेन ब्यगा कर्शो तो द्रावण वजन थाई 100 ग्राम विजो M2 एटले नसल नू आनविय दल तो सोडियम नू परमाणिय दल 30 थाई क्लोरिन नू परमाणिय दल 35.5 थाई येदले 8.5 ग्राम प्रति मोल ये सोडियम क्लोराइड नू आनविय दल थाईो आ किम्तो आपड़े आमाँ मुकी देए तो मोलालिटी बराबर 10 गुनाकारमाँ हजार चेद माँ 58.5 अने द्रावक नू वजन थाई नेव उग्राम आनो तमे जो गुनाकार भागाकार कर शो एटले आपने आज जवाब मलशे 1.890 आनू इज एप्रोक्सिमेटली 1.9 मोलालिटी आपड़े काई शक्तिये बराब तो पेलू तन विच्छारो के एने शेल ना द्रावन नी मोलालिटी केटली तो के 1.890 आनू अथवा अप्रोक्सिमेटली 1.9 मोलालिटी थाई अवेजो तमारे मोला रिती गणवी ओए तो यादकरो द्रावन ना कद नी जरूर पड़े अन्य द्राविय पद्दार ना वजन नी जरूर पड़े अन्य द्राविय पद्दार नू वजन तो आपड़े जानी आशिए 10 परन्तु द्रावन नू कद जो तमारे जान उए तो येना माट घंता तमने आपेले शे एला घंता उपरती पेला आपड़े द्रावन नू कद मिलवी लेशु और कद मले जाई द्रावन नू तो येना उपरती आपने द्रावन नी मोला रिती गणवी शक्षु तो गंता बराबर शुम थाई तो कि द्रावन नू वजन भाग्या द्रावन नू कद जो गंता केटले आपीजे तो 1.013 ग्राम प्रति मिल बराबर द्रावन नू वजन छे 100 ग्राम छेदमा द्रावन नू कद त्रावन नू कद बराबर शुम थाई कि द्रावन नू कद बराबर 100 ग्राम भाग्या 1.013 ग्राम प्रति मिल बराबर ड्रावन नू कद ग्राम ग्राम निकली जाशे चेद माजुव मिली इन्वर्षे अंश माज आयतले मिली लिटर थाई जाशे तो द्रावन नू कद आपने मली त्राणू पने चाड़ात रिस मिली अवे आपने अन्ना उपरती मोला रिती मलशे तो मोला रिती केपीटल M बराबर मोला रिती केपीटल M बराबर W2 गुणा कर्मा 1000 छेद मा M2 अन्ना गुणा कर्मा W चोरे द्रावन नू कद वी मिली आ सुत्रमा तमे कीमत मुक्षो एटला आपने द्रावन नी मोला रिती मोल चे द्राविया पतादार्दनू वजंत में जुव 10 ग्राम चे गुणा कर्मा 1000 अ अनुबाल 8.5 ग्राम प्रती मोल चे अन्ने कद 3.37 मिली चे आनुजत में गुणा कार भागा कार कर्शो एटले आपने आज जवाब मल चे 1.307 1.307 मोला रिती बरोब तो विच्शारो के sodium chloride नुज आ प्रकाने द्रावन से एध द्रावन नी मोला लिती अन्ने मोला रिती बन्ने पूछो चे अन्ने आपने मोला लिती अनुखर में मल चे 1.809 अन्ने अन्ने मोला रिती आपने मल चे 1.307 एटलो एणी मोला रिती चे ए आपने मले अशे, अवे आ प्रकार ना कोई पन दाखलावा जो आपने पूछवा मायवावावाई, तो आरित्यतनी गनतरी करवा नीशे, खास अने खास, मोला रिती अने मोला लिती, आप बन्ने एकम मां शूम प्याद शे, येने पन खास जान राकवानू, खास एपन खबर आपने मोला लिती, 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 आपने मोला लि यह उखरी शकाई तो आप रकार ना मित्रो दाखलावो छे ए दाखलावो बदा मोला लेती एकम उपर अधरी दाखलावो छे एक दाखलो अपने आप रकार नो बनी लएए आने एद दाखलानी रकम हुँँआ यहागल बोरूप लखू चु ब्याओ धाखलो आवा प्रकार पाँच हजार ग्राम पाणी मा केटला ग्राम NaOH उम्यरिये तो 0.1 मोलल द्रावण बन्ये मित्रवाद आखलो तम्ये भुमवर्ख मा ग्राणी छक्षो विचारो के द्रावग पाणी वजन आपने आपने आपकेलो से 5,000 ग्राम W2 आपने मेळा अनूँँछे एन्ये वयतनो अनुबर आपने जानिये से 40 ग्राम प्रति मोल अने द्रावन नी मोला लिती पन तमने आपेलेचे 0.1 बधी किम तो मुख्षो तो द्रावय पद्यार्थनो वजन W2 ये आपने मलचे अने एनो तमे जो गनतरी करेचो तो एनो जवाब W2 बराबर तमने मलचे 20 ग्राम आओ जवाब चे ये तमने मलचे तो आदाखलों मित्रों तमे एक ओम्रक्मा चाते गन जो अवे जे आपने केटला का दाखलाव बनवाना चे ये त्यार पचिनो एकम जे आपने समझा था वजन Wजन ती टकावारे परसंटे जो वेईट बाई वेईट आ एकम उपर आधारित दाखलावो चे ये आपने गणिये येटले हुँ अईया अगर लखूशू के अपने जे दाखलावे गनवाना चे ये वजन Wजन थी टकावारी वजन वजन थी टकावारी जहने आपने परसंटेज ओफ वेईट बाई वेईट कईए शिया पर आधारित दाखलावो बराबर जो हवे आपने मित्रो आ प्रकारना एकम उपर आधारित दाखलावो चे ये आपने गनवाना चे परसंटेज ओफ वेईट बाई वेईट ये याद करो दल दल ती टकावारी येवी बोलाई अथवा वजन वजन ती टकावारी येवी पन आपने कई आछी अन्या आ एकम उपर आधारित दाखलावों मा पेलो दाखलो चे के 734 ग्राम पानी मा ट्रोंसेट ग्राम के ओएट पोट्टेजम हाईड्रोकसाइड ओगाले ने द्रावण बन्नावेल चे तो आध्रावण ने सांद्रता तो आध्रावण ने सांद्रता परसंटेद ओफ येट बाई वेट मा शोधो जो मित्रों तम्हें याद करो क्या अपने जयरे आएकम समझा त्यारे है तमने याद शे के परसंटेद ओफ बाई वेट येनो मतलब अपड़े शूं करिया शे के डबल्यू ना चेद मा डबल्यू येनो मतलब अपड़े वो करिया शे के द्रावण पदार्थनू वजन छेदमा द्रावन नूँ वजन W नो मतलब द्राविय पदार्त नूँ वजन छेदमा W एटले द्रावन नूँ वजन अने टका वारी एटले के गुना कर्मा 100 तो तमे जुओ के आपड़े आवो शूत्र है समझेता त्यारे के वजन वजन थी टका वारी परसंट वजन वजन थाई तो के W2 गुना कर्मा 100 अने भाइग्या W अव आपड़े समझेता तम याद करो खाज जन रखो नूँ के टका वारी एटले गुना कर्मा 100 आवशे याद करो अने आपने तमने याद होई तो आपड़े भी 83 मूखे ले के W ग्राम द्रावण मा W2 ग्राम द्राविया पड़ार्थ होई तो 100 ग्राम द्रावण मा केटलो आज जवब आवशे ने याद परसंट वेट वेट बाई वेट केवा मा अने ना उपर ते आपने शुत्र तैरू तो आशुत्र मा तमें जूओ के ज्यान W2 बराबर शुँता है तो के द्राविया नूँ वजन अने द्राविया पड़ार्थ नूँ वजन आपने आपने आपेलो जे च्वशेट ग्राम के वो यच तमने यह क्या लवो जुए कि आमा कोई द्राविया पड़ाथ ना अनुबने का जरूर न थे बरोबर येटले आना अनुबने गणत्री मा लेवाने कोई जरूर के आवशक्ता चे जन या शुत्रमा अहीं आगल W येटले द्रावन नूँ व वजन द्रावक नूँ वजन तम्या जुओ मित्रो के 736 ग्राम पाने की दूँछे प्लस द्राविया नूँ वजन चे चोंसट ग्राम आनो तम्या जो सर्वालों करिशो तो आ जवाव आपने मल से 800 ग्राम द्रावन चे येनू वजन थायो अगे तम्या आ किमत आमा मुकी तो द्राविया पदार्त नूँ वजन डबल्यू टू चोंसट ग्राम गुणा कारमा सो आग्या द्रावन नूँ वजन आट सो ग्राम बरोबर येटले आनो तम्ये जो गुणाकर ब्रागा करिशो तो आनो जवाब मल से आट टका वेइट बाई वेइट जराग विचारो त तो आट धाकला नो जवाब जी आपने मल से आट टका वेइट बाई वेइट केवो एतनू द्रावन येव उकाई शकाई केवो एतनू द्रावन बरोबर आवए नू अर्थागट अंता है एकले नोर चुँँचियो, के 100 ग्राम द्रावन मा 8 ग्राम के वोई चे, तो बोग शिते वार थे के 100 ग्राम मा 8 ग्राम होई, तो 200 ग्राम द्रावन मा 16 ग्राम होई, 300 ग्राम द्रावन मा 26 ग्राम होई, एम करता करता 800 ग्राम द्रावन मा 24 ग्रावन द्रावन द्रावन प्रकार ना दाख लाओ महाँ तो आनो जो भाउशे आट टाका वेट भाई वेट आवाज प्रकार नो एक दाख लो तमने या बोड उपर लखा उचु के चारसो पच्चास ग्राम पाणि महाँ चारसो पच्चास ग्राम पाणि महाँ पच्चास ग्राम या उच्चास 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 ग्राम या गाल ने द्रावन बनावेल चे तो आज द्रावन नी सांद् द्रावन वजन द्रावक प्लस द्रावियन वजन तो लेना वजन वजन तमें सर्वालों करशो तो आ से 450 ग्राम द्राविय से 50 ग्राम सर्वालों करशो तो आपने कूल वजन मलें से 500 ग्राम अन्य आ किम्मद जो आपने आमा मुखी देए तो द्राविय पदार्थन वजन 50 ग मुना करमा 100 अने भाग्या 500 तो अनो जवाब अपने मलसे 10 तका weight by weight एने weight द्रावन अवन और्थगटन द्यो ग्रभ तो साव सिंपल लिचे तमें विच्छारो के 500 ग्राम द्रावन मा 50 ग्राम जो द्राविया पदार होए तो 100 ग्राम मा तो 10 ग्राम जो थाई किमके 100 ग्राम ये आनो पांच मो भाग थियो तो आनो पांच मो भाग येटले केटलो थाई तो के 10 ग्राम तो 10 तका weight by weight एनो जवाब छे आपने मलसे मानिलो के एक दाखलो आवो पूच्वा मैवो शे अननी रकम मुँआ याग लखूशु के आवो किदू शे क्या 5 तका weight by weight 5 तका weight by weight सांध्रता वालू एने टू CO3 नू 2 किलो ग्राम द्रावण बन्नावा माटे केटला ग्राम एने वयत नी चोरी केटला ग्राम एने टू CO3 नी जरूर पड़िशे केटला ग्राम एने टू CO3 नी जरूर पड़िशे क्या 5 तका weight by weight सांध्रता वालू एने टू CO3 नू 2 किलो ग्राम द्रावण बन्नावा माटे केटला ग्राम एने टू CO3 नी जरूर पड़िशे तो तमने ख्याला आउशे क्या या आगल द्रावण अपदारत नू वजन आपने पूशो जे आपने मेला वान उस्तोक मा डबल्यू एटले द्रावण नू वजन अन्ने द्रावण नू वजन एआ आपने आपने लूँजे अन्ने वेख किलोग्राम येटले 2000 ग्राम थाचे बरोब टकावारी पने आपने लिजे तो जूओ परसंट जो वेट बाई वेट केटलो जे तो के 5 तो 5 बराबर W2 गुना कर्मा 100 अन्ने भाग्या 2000 तो W2 द्रावण पदारत नू वजन बराबर 5 गुना कर्मा 2000 अन्ने अन्ने भाग्या परसंट बराबर आपने जवाब मलेशे 100 ग्राम जो तमे 100 ग्राम येने टू सीओ थी तमे उमेर शो बेए किलो ग्राम द्रावण तमे बनावो तो ये द्रावण नी सांदरता शे ये 5 तकावेट बाई वेट कई शकाई अनुर चो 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 क्या 5 अन्ने टू सीओ तरी जे 100 ग्राम द्रावण मा पांच ग्राम द्राविया परदार चे अनुर थे वो तो तो तमें आमना मोखे किसाब करो तो के 100 ग्राम द्रावण मा जो 5 ग्राम द्राविया परदार तो 1000 ग्राम द्रावण तमे लोन तो 1000 ग्राम द्रावण मा 50 ग्राम द् इस ङावा ना थोई। रकम अवा प्रकार निसे के पात्रिष तका वेइट बाई वेइट पात्रिष तका वेइट बाई वेइट H2SO पोर्णा द्रावण नि मोला निटिशोतो बरोबर जो रकम अचो मित्रो के पात्रिष तका वेइट बाई वेइट H2SO पोर्णा द्रावण नि मोला नितिशोतो तो तम्हें जूँओ के मेतम ने अमणा घीदु कि तमारे जो कोई पन द्रावन नी मोलालेटी गणमी होई तो द्राविय पदार्थना वजन नी जरूर पड़े द्रावक ना वजन नी जरूर पड़े अने अनु बन नी जरूर पड़े अज तेने द्राविय पदार्थने के X2SO4 शिये तो अनु बार तो अपने जानी चीए कि अपने अठानु ग्राम प्रती मोल थाई पन द्राविया अने द्रावक नु वजन जने यह आपेली मायती परती अपने सव प्रतम मेलवी लेवा पडे तो अनुस तमारे अर्थ गटन करवा पडे के 35 तका weight by weight H2SO4 नु द्रावन H2SO4 नु द्रावन यह आपेले के अनुस ताई के 100 ग्राम द्रावन मा 35 ग्राम द्राविया पडार छे यह आपेले के 100 ग्राम द्रावन मा 100 ग्राम द्रावन मा 35 ग्राम द्राविया पडार छे खास समझे मेत्रों 35 तका weight by weight नु अर्थीulle करवानू के 100 ग्राम द्रावन मा 35 ग्राम द्राविया पडार छे आनु अर्थे ऊताई अने तो तमे मने एक तेती द्रावकनू वजन केटलू के द्रावकनू वजन बराबर 100-35 तमे करशो एले 5-6 ग्राम जने ये द्रावकनू वजन चे एतले तमे जोग हवे तमने मोलालेटी मल शे के मोलालेटी small m बराबर w2 गुना करमा 1000-m2 अने गुना करमा w1 तो द्राविय पजार्तनू वजन थाई हू 15 ग्राम गुना करमा 1000 चे द्रावकनू वजन थाई हू 15 ग्राम आनो जो तमे गुना कार पागा कार करशो एतले आपने आज जवाब मल शे 5.5 मोलालेटी तो तमे जो हाई शक्कों शो कि जो आपने परसंटेजव वेट बाई वेट आपेलउ हो तो एना उपरती तमे द्रावन नी मोला लीटी शे ये गणी शक्कों सो झेमा तमें आप नू अर्थ हो गटन तमें करुषिऊ अने 6 गटन भए जो तमें आ नू 7 गटन करशिऊ तो दर्राविय अन्य दर्रावक ना वजन्नों ख्यालाव था और आपया आपर जानें लीए तो येना उपरती मोला लिटी तो आपनें मोला इसागे गणी बती वकत द्रावण नी जो तमने मोला लिटी आपेली होई मोला लिटी आपेली होई तो एना उपरती परसंट दो वेट बाई वेट पन गणी शकाई जेमा तमार आनो अर्थ अगटन करूँ पर जे 5.5 मोलल द्रावण एटले शुँँ कि 1 किलोग्राम पाणी हमाँ खाल समझ्यो द्रावबक नो वजन 1 किलोग्राम वमाँ नी एक किलोग्राम पाणी माँ 5.5 मोलल पर-चे अन पाँ पाईट पाँट पाँच मोलल जे शुँँए h2 옌 पोर्चन एनो वजन तमे पर्संटेज ओ वेट बाई वेट पान गणी शकाया तुक मा आपने एतली खबर पड़ुई जोई है हर्फ़ गुभ्र कईपन जानो आपने जानव लगा तो यहां करी खिशसमय एतली तुक में आपने खाबर होलेगए तो यॉन Новूू ऐन्नी खबर होलेगा तो आवाा अं Denise डाकलावा होे पूचव्यक्सर में कोس आपने पूचया माईवा वो आ प्रकार ना दाखलाओ तमे घणा बद्ध्या जो क्या आवा दाखलाओ नी घणतरी करी छकाई पन अजू परसंटे जो वेट बाई वेट तमने मनो के आपेला होई तो जेम तमें मोला लिटी गणी छको शो एविज दृते मोल अंश पन गणी छको पन यह बद्धू आपड़े भेगव समझी ते पेला मात्रने मात्र मोल अंश एकम उपर आधरी दाखलाओ शे यह जानी लेवा जरूरी इसे तमने एकमीत्रों क्या लाव शे कि आवा घणा बद्धा एकमो आपने जयम जयम समझता जहिए तेम तेम ब्यक्य त्रण एकमो ने भेगा थाए यहाई प्रकाना दाखलाओ के प्रश्णों से पूछवा मावे अया उक्यम कहुच के जो तमे परसंद एव वेट बाई वेट तम जानता हो तो मोला लिटी तो गणी शकाए परंतु मोल अंच पन गणी शकाए मानुक्य आना दाखलाम तमने एकमी तुम्य शोपना द्रावनी घंता आपी ओए तो तमे मोला रिटी पन गणी शको आवा को पन प्रक्ष्णा पूच्वामा आजसा आना जहोज एक दाकलो तमने ओम्बर्ख मा पुचू और यह दाकला नी रख कमावाप्रेका नी शे के 10 तका वेट बाई बाई वेट एने वेट ना द्रावनी घंता द्रावनी और ना द्रावनी प्ला लिटी शोधो तमारे आज द काट वो पड़ीशे दस तका वेट बैव क navig關係 सो ग्राम अमां काच जो जो ज जो ड्रावन पानी नै सो ग्राम अमां सहरा दस ग्राम अमर्वunuत पड़ार तो पानि केतलू अằng प्रति मोल शुत्रमा कीमत मुख्षो तो तमने द्रावन नी मोल आलेटी मोल छे अन्य द्रावन नी मोल आलेटी नो जवाब आव शे बेव पोईंट सत्यो तेर साथ आईटलो तमने उजवाब शे एज तमने मोल शे अन्य आवे आपने मोल आंच एकम उपर जे केटलाक दाखलाओ अपने गणुमाना शे एहने आपने गणतरी करी चुँआ के आपने बुक किनी अंदर तुम्य जो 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 बहता जुदो जुदाओदा एकम तो बुक ने अंदर उद्धारण मा पन कोईडाव शुरूपे आपेला तम जुओ, बुक मा पेज नंबर उगणी सूपर कोईडो 1.6 आपेलो शे, अने रकम तम्हें जुओ, कि पदार्थ एना 2 ग्राम ने 10 ग्राम पाणी मा उमेरी, द्रावन बन्नाव मा आवियो, तो द्र टका गणू, तो तमने आवड़ू जुओ, अने गणे लोपन से, अने तमने एने गणतरी करी सक्षो, त्यार पची मोला रिटी एकम उपर आधरी धाखलो, कोईडो 1.7 तम जोई शको शो, कि चार ग्राम एने उद्धने पूर्ता पाणी मा द्रावियो करी ने, बसो पच् मिली द्रावण बनावेल छे, तो आँ द्रावशनी मोला रिटी मिली। यह दाखलो तम जाते गणी जो, कोईड़ो 1.8 में आचो रखाम, शुँँ अपूशे, त्रोन मोलर एने सीयल ना द्रावन नी घंता 1.25 ग्राम प्रती मिली छे, तो द्रावन नी मोला लिटी शोधो, जोए जोओ, आपने जहम घंवान उसे, अईया आपनी बुक माझे उके लाएपो शे, यह विरते दाखलो ग्राम नी जरूर नथी, यह खोटू गिनुशे, आपने केता नाती, पन तमने यह समझन ना पड़े, तो तम्या एमने चुओ के तमने मोला लिटी आपी छे, तो एना उपरती पेला द्राविय पद्धात नू वजन तमने मली जाए, घंता तमने आपी जना उपरती द्रावन नू कद, तमने एक ल स्पलालिती मल छे, आवए दाखलो आपडिये कामा गणे लो उने आपी जोई सब्सक्रणा तमने जोई शक्षो, आपने हटकू जोचलो पन तमने आपने जाते गणुआनो अन्या जवाब, आपनी बुक मा आपेला जवाब साते, मेलभी जवाब, तो आकोईडा ओ आपको पर आधरेत कितलाग दाखलाव। आपले सम्झी लेशु और त्यार पशी आपले स्वाइध्या इनी अंदर जे बजा दाखलाव। आई पासे येनी आपले गनत्री करशु पन येनी वात आपले आवता नेक्स्ट लेक्चर ने इन्दर सम्झी शु थेंक्यू वेरी झाले सम्झी आपले वेरी मुच्छ वेरी मुच्छ, और पयाद और सम्झी शुच्साइध्या इनी इन्दर सम्झी आपले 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 सम्झी अंदर फ्यू शुचूवद intrigued प्रूश